नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का और दुनिया का इकलौता व्यवसाय दोस्तों कि जिसमें बहुत ही कम यहाँ पर जमा पूंजी लगती है और बहुत ही ज्यादा अवसर है। ऐसे में दोस्तों आपका एक सवाल मुझ तक पहुंचा था कि हमारे पास जो यहाँ पर जमा पूंजी है सिर्फ पच्चीस हजार है, क्या पच्चीस हजार में देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय शुरू हो सकता है, कामयाब हो सकता है? हाँ दोस्तों, अगर आपके पास पच्चीस हजार की जमा लागत है, जमा पूंजी है, तो भारतवर्ष के किसी भी कोने में आप रहते हो दोस्तों, यकीन के साथ कह सकता हूं लाखों का मुनाफा इस देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय के माध्यम से आप प्राप्त कर सकते हो। तो पच्चीस हजार की जमा लागत में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय की शुरुआत कैसे करें, कौन कौन सी बातों को यहां पर जो है ध्यान में रखें, जिस माध्यम से आगे बढ़ेंगे तो सफलता हमारे पैर चूम सकती है। इसीलिए दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बतलाता हूं कि अगर आपको भी पच्चीस हजार से लाखों का मुनाफा कमाना है तो यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया लाइक कीजिए, किसान भाइयों को और मुर्गी पालक भाइयों के पास वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा Subscribe करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो कृपया Subscribe कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देख लीजिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी क्या है। तो दोस्तों मुर्गी पालन का व्यवसाय दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है, लेकिन इस व्यवसाय की जब हम शुरुआत करते हैं तो इस व्यवसाय में आगे कैसे बढ़ना चाहिए, यह सबसे बड़ी बात है। आज बाहर घूमते हुए हम जब नए नए व्यवसाय देखते हैं तो वहां पर लगने वाली लागत से हम वहां पर थर्रा उठते हैं, कांप उठते हैं दोस्तों, क्योंकि हमें पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख ऐसी ही अमाउंट लगती है। और आप सच में बताइए कि आपके पास जमा पूंजी कितनी है। दोस्तों हमारे पास जमा पूंजी, जितने मेरे व्यूअर्स हैं उनके पास जमा लागत ज्यादा से ज्यादा एक लाख तक है। दोस्तों एक लाख के ऊपर बहुत कम लोगों के पास जमा लागत है। फिर ऐसे में पच्चीस हजार में क्या व्यवसाय हो सकता है? हाँ हो सकता है। देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय पच्चीस हजार में हो नहीं सकता है तो ऐसा हो सकता है कि जो जो संभावनाएं सपनों के रूप में आपने चुनी है दोस्तों, हर संभावनाओं को यह व्यवसाय पूरा कर सकता है। और आप जो सोचते हैं मुनाफा, मुनाफे की बात छोड़ दीजिए, लाखों का मुनाफा हर माह आप कमा सकते हो। लेकिन कैसे, इसके लिए वीडियो अंत तक देखना होगा तो ही आप समझ पाओगे।
शुरुआत कैसी करनी है देख लीजिए दोस्तों। अगर कोई दिक्कतें हो तो कमेंट कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ लीजिए और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को लेकिन ज़रूर ऑल कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, शुरुआत भारतवर्ष में बहुत आसानी से मुझे पता है देसी मुर्गी नहीं मिलती है। फिर करना क्या है, आपको अड़ोस पड़ोस में जाकर देसी मुर्गी को ढूंढना है दोस्तों। हाँ, मौसम बदलता है तो थोड़ा रुक जाइए, मौसम को वहाँ पर जो है दोस्तों सुहावना होने दीजिए, उसके बाद ही दोस्तों आप खरीदारी कर दीजिए। खरीदारी कितनी और कैसे करनी है तो दोस्तों आपको पच्चीस हज़ार में से कुल पंद्रह हज़ार में जो है दोस्तों वहाँ पर बारह हज़ार की मुर्गियाँ, जिनमें चार सौ के हिसाब से तीस मुर्गियाँ और सा, साथ ही में दोस्तों आपको पाँच सौ के हिसाब से छः देसी मुर्गियाँ, ऐसे इकट्ठा पंद्रह हज़ार में तीस मुर्गियाँ प्लस छः मुर्गे लाने हैं। इस हिसाब से 36 की यह बैच यहाँ पर दोस्तों रेडी हो जाएंगी। उसके साथ हमें लगेंगे सेमी ऑटोमेटिक थर्माकोल बॉडी के इंक्यूबेटर सौ अंडों वाले तीन, जिनकी लागत है तीन हज़ार, उस हिसाब से नौ हज़ार और एक हज़ार की एक्स्ट्रा किट। कुल मिला के दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर आसानी से दोस्तों दस हज़ार में इंक्यूबेटर की सिस्टम आ रही है और पंद्रह हज़ार में मुर्गी प्लस मुर्गे आ रहे हैं। रही बात शेड की, तो दोस्तों आपको जो पुराना आपका शेड है, ढांचा है, उसको ही इस्तेमाल करना है, अलग से खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। दो चार हज़ार की लागत से बना लीजिए दोस्तों, नहीं तो पुराना इस्तेमाल कर दीजिए, कोई भी तकलीफ की बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको हाफ फेंसिंग करने की यहाँ पर सहूलियत नहीं मिलेगी, इसलिए थोड़ी दिक्कत शुरुआत में है, हमें घूम फिर कर मुर्गियों को यहाँ पर संभालना है। इसलिए दोस्तों मैंने आपको पहले ही कहा था मैनेजमेंट का गुरु ही इसे कर सकता है। लेकिन दोस्तों शुरुआत का एक साल अगर आप जिद के साथ इस व्यवसाय को करोगे तो दोस्तों असंभवित सीमाएं यहाँ पर जो है दोस्तों लांघ कर व्यवसाय मुनाफा कमा कर दे सकता है। अब कैसा करना है दोस्तों, तो अभी शुरुआत तो हमें कर ली है दोस्तों, तीस मुर्गियां लाई है, छह मुर्गे लाए हैं, इंक्यूबेटर भी यहाँ पर लाए हैं। इंक्यूबेटर को कैसे चलाना है, अंडे कैसे रखने हैं, कैसे घुमाना है, कैसे चूजे निकलेंगे, उनकी ब्रूडिंग, टीकाकरण, फीडिंग, इसकी पूरी जानकारी जिम्मेवारी मेरी है दोस्तों। मैं आपको उचित गाइडेंस करता रहूंगा, ये दिक्कत की बात नहीं है। और आपको मेरे साथ जुड़कर इन समस्याओं को अगर हल करना है और इन जो मैंने बताए हैं संकल्पनाओं को अगर सफल करना है तो जुड़ जाइए। नंबर नोट कर लीजिए, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ। आप भारतवर्ष के किसी भी कोने में रहते हो, आपका नाम, पता और दोस्तों राज्य मुझे लिखकर भेजिए ताकि मैं आपको सही मार्गदर्शन कर सकूं। ऐसे 500 व्यक्तियों का चुनाव करने का मैंने ठान लिया है, इसमें जुड़ सकते हैं दोस्तों आप। जुड़ने के लिए नंबर आठ चार दो एक आठ दो छः दो छः दो, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ, जिस पर आप आपका पता डाल सकते हो और सिर्फ पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर ऐसी संकल्पनाओं को सफल कर सकते हो।
आज बेरोजगार युवा है, युवती है, दिव्यांग विकलांग व्यक्ति है, वयस्क आबादी का सदस्य जिसे रास्ता नहीं मिल रहा है दोस्तों रोजगार का, उसके लिए यह रास्ता भी है और मार्गदर्शन करने के लिए मैं हूं दोस्तों। चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका पता और नाम मुझे लिखवा कर भेज दीजिए। तो देख लीजिए दोस्तों आगे की क्या बात है। तो दोस्तों देखिए, आपने तीस मुर्गियां संभाली, इन तीस मुर्गियों के माध्यम से देसी मुर्गियों का इतिहास है उस, उस हिसाब से आपको कम से कम बारह और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर जो मिलने वाले अंडों की संख्या है सोलह से लेकर सत्रह, यानी तकरीबन आप चौदह अंडे औसतन हर दिन पा सकते हो। इन चौदह अंडों की बात करें तो हर माह का जो है रेशो 420 तक आ जाएगा। इसमें से आपको 300 अंडे इंक्यूबेटर में डाल देने हैं, 120 अंडों का सेल कर देना है दोस्तों, ताकि आपको मिलने वाली राशि से आप फीड का और टीकाकरण का खर्चा एडजस्ट कर पाओगे, यानी कि खर्चे की कोई बात नहीं है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए कि आपके 300 अंडे इंक्यूबेटर में डाल दिए, उस माध्यम से पूरे के पूरे चूजे नहीं निकलेंगे, लेकिन 240 चूजे निकलना कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। इनको बड़ा करना है, बड़े करने की जिम्मेवारी हम वहां पर उठाते हैं, आपको सपोर्ट किया जाएगा दोस्तों, मार्गदर्शन उचित किया जाएगा। लेकिन तो भी थोड़ा थोड़ा करते करते कुछ एक्सपायर भी हो गए तो 40 मर भी गए तो 200 मुर्गी और मुर्गे बनना तो तय है। इस हिसाब से साल भर की बात करें तो साल भर में 12 माह में 2400 की स्ट्रेंथ हो जाएंगी, क्योंकि इंक्यूबेटर 12 माह चूजे निकालने के लिए सक्षम है। लेकिन हम कम से कम पकड़ते हैं कि चलो 1500 मुर्गियां हो गई, 300 मुर्गियां हुए, 25% का और लॉस पकड़ा तो 1800 की यह बैच तैयार हो गई। अभी 1500 मुर्गियों के माध्यम से कोई आपको कितना कहे, लेकिन कम से कम 40% अंडे मिलना यहाँ पर 100% तय है। अब 40% अंडे अगर मिल जाएंगे हमें तो इन 40% के हिसाब से प्रतिदिन 600 अंडे मिलना तय है। अब 600 अंडों की बात करें तो दोस्तों 600 अंडों के हिसाब से प्रतिदिन का अगर मूल्य पकड़ ले तो 10 रुपए के हिसाब से 6000 की राशि आपके हाथ में आ जाएगी। अब 6000 के राशि में पूरा का पूरा तो मुनाफा नहीं होगा, फीड का और टीकाकरण का खर्चा प्रतिदिन का निकाल कर रखना होगा। तो इसलिए दोस्तों आपको 2000 का फीड और टीकाकरण का खर्चा होगा, यानी 4000 रुपए के पास आपके पास जो है हर दिन की आमदनी होगी। इसमें से अगर आप हर माह का गुणा भाग कर दे तो तकरीबन एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार में से बीस हजार का और भी मुनाफा घटा दे तो एक लाख का शुद्ध मुनाफा आप हर माह कमा सकते हो। बताइए मुझे दोस्तों कि दुनिया में ऐसा कौन सा व्यवसाय है कि जिसमें हजारों लगाने के बाद लाखों का मुनाफा मिल सकता है। बताइए दोस्तों मुझे कि ऐसा कौन सा व्यवसाय दुनिया के जिसमें लाखों की कमाने की क्षमता है। अनुभव हो या ना हो दोस्तों, यह अकेला व्यवसाय कि जो लाखों की कमाई आपको करके दे सकता है, वह भी सिर्फ पच्चीस हजार की लागत पर। अगर आपको भी दोस्तों पच्चीस हजार की लागत से जमा पूंजी से लाखों का मुनाफा कमाना है तो कृपया आपसे विनती करता हूं दोस्तों, आप जुड़ जाइए मुझसे, मैं आपके लिए काम करता रहूंगा। जुड़ने के लिए नंबर नोट कर लीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ दोस्तों, और व्हाट्सएप पर आपका पता भिजवा दीजिए और मुझे चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर एक कॉल कर दीजिए, मैं आपको सपोर्ट करता रहूंगा। साथ ही में दोस्तों एक और बात ध्यान में रखिए दोस्तों यहाँ पर कि यहाँ पर कमाई करना मुश्किलों वाली बात नहीं है, लेकिन पच्चीस हज़ार से कमाई कभी पचास हज़ार होगी, कभी साठ हज़ार होगी, तो कभी लाख से सवा लाख होगी, लेकिन औसतन हमारी इनकम अस्सी हज़ार से लेकर लाख रुपए तक हो सकती है। इसलिए एक बात यहाँ पर ध्यान में रखिए कि लाखों का मुनाफा कमाने के लिए लाखों की इन्वेस्टमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। दुनिया का इकलौता व्यवसाय देसी मुर्गी पालन का हजारों में जमा पूंजी इकट्ठा करके लाखों में मुनाफा कमा कर दे सकता है। इसके बारे में क्या है आपकी राय कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। और दोस्तों साथ ही में वीडियो पसंद आया होगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों के पास भेजने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसे एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।